Hello everyone, Lakshya YouTube channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम अपने इस वीडियो में बात करने वाले हैं Special Education Lecturer के बारे में, जो कि नई recruitment आई है लेक्चरर की, और इसमें इन्होंने सैलरी बताई है पैंतीस हज़ार रुपये। तो इसमें अगर आपने डिप्लोमा किया है, B.Ed किया है या M.Ed किया है तो आप सभी एलिजिबल होंगे, चाहे आप किसी भी लेवल से हैं, तो इन्होंने सभी को एलिजिबल किया हुआ है। इसके अलावा जो सिलेक्शन है, चयन है, वो आपका इंटरव्यू के माध्यम से होगा। तो चलिए देखते हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन कहाँ से आया है और कौन-कौन अप्लाई कर पाएंगे। जैसे कि आप ये देख रहे हो, ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जो कि आया है Crc Lucknow की तरफ से। तो इन्होंने बताया, वैकेंसी नोटिफिकेशन है ये। तो इसमें इन्होंने बोला कि जो वैकेंसी है वो लेक्चरर की है, जो कि Special Education IDD के लिए है। और नंबर ऑफ पोस्ट इसमें इन्होंने बताया है कि एक है। पीरियड ऑफ कॉन्ट्रैक्ट 11 मंथ का होगा। तो आप देख सकते हो ये कॉन्ट्रैक्चुअल बेस की वैकेंसी है, इसको परमानेंट ना समझें। इसमें इन्होंने सैलरी बताई है कि पैंतीस हज़ार रुपये आपको पर मंथ मिलेगा, जो कि फिक्स्ड है। इसके बाद अगर हम इनके एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो इन्होंने बोला कि अगर आपके पास मास्टर है सोशल साइंस में या ह्यूमैनिटीज़ में और साइंस में, उसके अलावा M.Ed है, M.Ed आपका होना चाहिए Special Education ASD में, ID में और SLD में, तो इसके साथ आपको 2 ईयर का एक्सपीरियंस चाहिए होगा और आपके पास RCI का रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। या इसके अलावा आपने अगर M.Ed नहीं किया है तो आपके पास B.Ed होना चाहिए Special Education में, जो कि ASD, ID और SLD, साथ में इन्होंने 5 ईयर का एक्सपीरियंस मांगा है। और अगर आपके पास ये भी नहीं, अगर आपने डिप्लोमा किया है ASD, ID, SLD से, तो आपके पास 10 ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए। तो आप देख सकते हो जितनी हायर क्वालिफिकेशन है उतना ही कम एक्सपीरियंस मांगा इन्होंने। और अगर हम डिप्लोमे की बात करें तो डिप्लोमे में इन्होंने 10 ईयर का एक्सपीरियंस मांगा है, जो कि ASD, ID और SLD में से होना चाहिए। और साथ ही साथ इन्होंने बोला कि आपके पास RCI का जो रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट है वो होना चाहिए, ये कंपलसरी बोला इन्होंने।
इसके बाद बात करें जो इम्पोर्टेंट नोट है उनके बारे में, तो इसमें इन्होंने बताया कि ये प्योरली जो कॉन्ट्रेक्चुअल बेस की वैकेंसी है, इसमें अगर हम बात करें तो पॉइंट नंबर सेवन की, यहाँ पे इन्होंने बताया कि ये जो एडवर्टीजमेंट है ये पहले भी निकाला गया था, इसको अब रीपोस्ट किया गया है। तो जिन कैंडिडेट ने उस टाइम पे अप्लाई कर दिया था उनको अब दोबारा अप्लाई करने की आवश्यकता नहीं है। तो मेन आपके लिए पॉइंट नंबर सेवन है। उसके अलावा आप सभी पॉइंट पर ध्यान ज़रूर दीजिएगा। और उसके अलावा अगर हम देखें पॉइंट नंबर एट में इन्होंने बताया कि जो डीडी बनवाना आपको पाँच सौ रुपये का बनवाना है और इन द फेवर ऑफ इन्होंने पंडित दीनदयाल उपाध्याय के नाम से ये बताया हुआ इन्होंने सीआरसी इंटरनल एक्यूरल, तो इसके नाम से आपको बनवाना है डीडी। और उसके बाद इन्होंने सिलेक्शन का मोड बताया कि स्किल टेस्ट हो सकता, इंटरव्यू। स्किल टेस्ट को ये ऐसा मानिए आप कि जैसे डेमो देख सकते हैं, आपसे क्लास टीचिंग का डेमो लेके देख सकते हैं, या उसके अलावा ज़्यादा चांस है कि इंटरव्यू के बेस पे ही आपका सिलेक्शन होगा, या दोनों भी हो सकते हैं कि स्किल टेस्ट ले लिया इन्होंने और इंटरव्यू भी ले लिया। और इन्होंने बोला कि ये एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने का जो एप्लीकेशन फॉर्म निकला है उस डेट से 21 दिन के अंदर आप फॉर्म फिल कर सकते हैं और आपको सभी जो डॉक्यूमेंट है वो सेल्फ अटेस्ट करने हैं, नहीं तो ये उनको कंसीडर नहीं करेंगे। यहाँ पे इन्होंने ये कंप्लीट एड्रेस दिया है, तो आपको यहाँ पे पोस्ट करना होगा। और लास्ट डेट यहाँ पे मेंशन किया इन्होंने नीचे कि पाँच एक दो हज़ार चौबीस लास्ट डेट है, तो पाँच एक दो हज़ार चौबीस तक आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें एप्लीकेशन फॉर्म की, आप यहाँ पे देख सकते हो। सबसे पहले आपको लिखना है application for the post of post mention करनी है, फिर अपना नाम लिखना है, उसके बाद father name, date of birth, gender, nationality, category, Aadhaar number और मैरिटल स्टेटस बताना है। फिर आरसीआई रजिस्ट्रेशन नंबर आपको मेंशन करना है, उसके बाद प्रजेंट एड्रेस और परमानेंट एड्रेस, ईमेल एड्रेस, और अगर आप कहीं पे काम कर रहे हो तो प्रजेंट पोस्ट, किस पोस्ट पे आप काम कर रहे हो और साथ में एम्प्लॉयर। उसके बाद एजुकेशन क्वालिफिकेशन डालनी है आपको। फिर अगर एडिशनल में आपने कुछ किया हुआ है तो वो मेंशन करनी है और उसके बाद आपको अपना एक्सपीरियंस मेंशन करना है और साथ में आपको डॉक्यूमेंट भी अटैच करने हैं जो भी आप फिल कर रहे हो। तो उसके बाद बताना कि time required joining the post if offered, तो अगर आपको ऑफर्ड की जाती है तो आप ज्वाइनिंग के लिए कितना टाइम लेंगे। उसके बाद आपको कोई भी दो रेफरेंस देने हैं जिनको भी आप जानते हो Special Education की फील्ड में। फिर उसके बाद डीडी की डिटेल देनी है आपको कि जो भी आप डीडी कटवाओगे पाँच सौ रुपये का तो उसकी डिटेल देनी है। और उसके बाद सिग्नेचर करके और उसके बाद आपको नेम इन ब्लैक लेटर, तो ये मैं लिख के और फिर आपको ये पोस्ट कर देना है इन्होंने जैसा कि पीछे एड्रेस बताया हुआ था उस पर। और जो भी साथी इंटरेस्टेड है फॉर्म फिल करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, क्योंकि Crc में काम करने का मौका मिलेगा आपको बहुत अच्छा। और उसके अलावा इसमें आप देख सकते हैं अगर आपने डिप्लोमा किया तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं, आपके पास सिर्फ एक्सपीरियंस होना चाहिए पहले काम करने का। और B.Ed किया हुआ है या M.Ed किया हुआ है तो आप सब एलिजिबल हैं। और ऐसी और भी इन्फॉर्मेशन पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें तो तुरंत आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, साथ में शेयर भी करें। Thank you.